कि अब किसे आप सब आई हूँ आप सब एक दम अच्छे होंगे एक दम बढ़िया होंगे आप सब की पढ़ाए भी काफी अच्छी चल रही होगी तो जैसे कि आप सब जानते हैं आज कि मैं आपको ट्रांसपोर्ट के टाइप्स पढ़ा रही हूं तो तीन अल्रेडी हमाई है त्रांसपोर्ट के टाइप हो चुके है रोड रेल वे याण्ड वाटर ट्रांसपोर्ट थीक है तो आज हम प् हम फूच्छ ठाइप पढ़ेंगे दीख रहों पढ़ना स्था करते हैं Air Transport is most advanced transport. यह जो air transport होता है यह आज के time में इसको बहुत जादा advanced transport महना चाहता है. advanced मतलब जो आज के time में जादा बहुत जादा use हो रहा हो बहुत जादा आज के time के लिए बहुत जादा अच्छा हो. ठीक है, it covers distance through shortest route with fastest speed ठीक है, तो आप सब को पता है, जो aeroplane वरा होते हैं, तो ये जल्दी जल्दी distance cover कर लेते हैं और अच्छी speed से वो transport कर सकते हैं, ठीक है ना, several new types of aeroplanes with high speed have been introduced, देखो आज अभी मतलब कुछ समय पहले बहुत सारे ऐसे aeroplanes introduced के गए हैं, जिनकी speed क्या है, बहुत जादा है, ठीक है, and they are making regular flights, ठीक है, और flights मतलब, ये जो plane होते हैं, income flights भी बूलते हैं, तो ये जो इनकी एक continuous service है, ऐसा नहीं है कि कभी ये चलींगी, flights कभी नहीं चलींगी, ठीक है, regular service provide करते हैं, तो जब भी आप चाहें कि आपको transport करवाना है अपना समान, तो आप easily air transport के थुरू करवा सकते हैं, now, air transport can be regarded as an indispensable part of the modern transport system, तो air transport को आज के time में, modern time में, indispensable part माना गया है, indispensable part मतलब, जो की हट नहीं सकता, जो subtract नहीं हो सकता, छीक है, जो subtract आप नहीं कर सकते, छीक है ना, जिसको आप हटा नहीं सकते, छीक है, I hope आपको चीज़ clear हुई हो, फिर हम features पढ़ना स्टार्ट करते हैं, air transport के, first feature है, it has the highest speed among the existing mode of transportation, तो ये बोला जा रहा है, कि जो अगर हम बाकी के types देखें, transport के, तो उन में से, इसकी ही सबसे ज़्यादा speed होती है, छीक है ना, special arrangements are necessary for air transport, तो बहुत सारे ऐसे special arrangement बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, air transport के लिए, तो वो सारे arrangement किये जाती हैं, it is the most expensive, expensive mode of transport, ये देखिए, जो aeroplane है, आप, आपको पता है कि, aeroplane मतलब अगर आप flight में भी जाते हैं, जब आप ticket वरा लेते हैं, तो वो भी costly होता है, छीक है, तो aeroplane के service ही बहुत जादा costly है, उसको maintain रखना, flight को maintain रखना, उसकी जो operating cost है, वो भी ज़्यादा high है, तो इस वज़े से ये expensive माना चाहता है, ये वाला transportation, ठीक है, तो बस आज की class में इतना ही, बस मुझे आपको air transport का meaning और उसकी feature समझाने थे, I hope आपको ये चीज clear हुई हो, कल की class में आपको इसकी advantages और disadvantages करवाऊंगी, air transport के, ठीक है, तो अगर कुछ भी doubt or confusion है, इस topic के regarding तो आप आप हम से comment section में पूछ सकते हैं, तो फिर अब हम मिलेंगे, कल के class में तब तक के, बाई!